चलिए आज के Prelims डिस्कशन क्लास की शुरुआत करते हैं। यदि कोई आपसे ये सवाल पूछे कि संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडलीय समितियों का उल्लेख है, संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें मंत्रिमंडलीय समितियों का जिक्र किया गया है या उससे संबंधित है, तो आपका क्या जवाब होना चाहिए? आपका जवाब होना चाहिए कि मंत्रिमंडलीय समितियों का उल्लेख संविधान के किसी भी अनुच्छेद में नहीं है। जो मंत्रिमंडलीय समिति होती है ये प्रकृति में संविधानेतर है, यानी कि संविधान के किसी भी हिस्से में एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है, ये किसी भी जगह पर इसका जिक्र नहीं किया गया है। तो ये बात तो हो गई है। अगर इसी से मिलता जुलता एक दूसरा सवाल आपको पूछा जाए कि क्या मंत्रिमंडलीय समितियों की स्थापना के लिए लोकसभा के साथ साथ राज्यसभा की भी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? क्या जिस प्रकार लोकसभा की स्वीकृति की आवश्यकता होती है, क्या राज्यसभा की भी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? तो आपको ये कहना है कि मेरा जो क्वेश्चन है वही पूरी तरह से गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि जो मंत्रिमंडलीय समिति है इसके लिए ना तो लोकसभा के स्वीकृति की आवश्यकता होती है, ना ही लोकसभा की स्वीकृति की आवश्यकता है, ना ही राज्यसभा के स्वीकृति की आवश्यकता है। ये मंत्रिमंडलीय समिति जो है ये प्रधानमंत्री के द्वारा गठित किया जाता है, समय, परिस्थिति, काम के बोझ, इन सबको ध्यान में रखते हुए। मंत्रिमंडलीय समिति जो है ये मंत्रिमंडल के काम के बोझ को कम करने के मकसद से स्थापित किया जाता है या गठित किया जाता है। तो अब ये प्रधानमंत्री के पूरी तरह से शक्ति के अंतर्गत आता है। प्रधानमंत्री के इच्छा पर है कि वो किस तरह से इसको जरूरी समझे। प्रधानमंत्री ही इसको गठित करता है मंत्रिमंडलीय समितियों को आवश्यकता के अनुसार। उसको समाप्त भी करने की जिम्मेदारी या शक्ति जो है वो प्रधानमंत्री को ही है। इसमें ना तो लोकसभा की कोई भूमिका है और ना ही राज्यसभा की कोई भूमिका। कोई भी जो मंत्रिमंडलीय समिति है उसमें तीन से आठ सदस्य शामिल होता है और इसमें जो है हर मंत्रिमंडलीय समिति में कम से कम एक, कम से कम एक जो है कैबिनेट मंत्री अवश्य शामिल होता है। यानी कि प्रत्येक मंत्रिमंडलीय समिति में कम से कम एक मंत्रिमंडल कैबिनेट मंत्री जो है वो जरूर शामिल होता है। लेकिन जो मंत्री कैबिनेट मंत्री नहीं है, राज्य मंत्री है, उप मंत्री है, उसको भी मंत्रिमंडलीय समिति में शामिल किया जा सकता है। तो आपका जो यहाँ पर क्वेश्चन था कि क्या संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडलीय समिति का जिक्र है, तो किसी भी अनुच्छेद में इसका जिक्र नहीं है। ये एक संविधानेतर संस्था है या फिर आप कह सकते हैं संविधान में इसका कहीं कोई उल्लेख नहीं है। और दूसरा प्रश्न था कि क्या मंत्रिमंडलीय समितियों की स्थापना के लिए लोकसभा के साथ साथ राज्यसभा की भी स्वीकृति आवश्यक है? तो ना तो लोकसभा की स्वीकृति की आवश्यकता है, ना तो राज्यसभा की स्वीकृति की आवश्यकता है। ये केवल और केवल प्रधानमंत्री की इच्छा पर है। वो समय और परिस्थिति के अनुसार इसको गठित करता है और फिर इसको समाप्त भी करने का अधिकार उसी को है। तो ये बात हो गई है।
और हर मंत्रिमंडलीय समिति में एक कैबिनेट मंत्री ज़रूर होता है और जो कैबिनेट मंत्री नहीं है उसको भी इसमें शामिल किया जा सकता है। तो ये सारी बातें हम लोग सीखे मंत्रिमंडलीय समिति से संबंधित। ठीक है, उसके बाद जो अगला सवाल एक पंचायत से जुड़ा हुआ आपको कोई पूछ सकता है। अगर आपको ये पूछा जाए <clears throat> कि समय से पहले यदि किसी पंचायत का विघटन हो गया हो, अगर कोई भी पंचायत आमतौर पर पाँच साल के लिए गठित किया जाता है, अगर उससे पहले ही उसका विघटन हो गया हो तो क्या पुनर्गठित पंचायत केवल शेष अवधि के लिए ही होता है या फिर संपूर्ण पाँच सालों के लिए? तो इसका क्या आपका जवाब होना चाहिए? तो इसका जवाब है केवल शेष अवधि के लिए, केवल शेष अवधि के लिए। यानी कि अगर जो पंचायत है, आपको पता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन के माध्यम से पंच, ग्राम पंचायत या पंचायती राज व्यवस्था को लाया गया था और उसके तहत पंचायत का कार्यकाल पाँच साल का निर्धारित किया गया। किसके तहत? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। तो इस तरह से इसके माध्यम से पाँच साल का कार्यकाल निर्धारित किया गया पंचायत का, पाँच साल। तो यहाँ पर यही ध्यान में रखना होगा कि आमतौर पर जब भी समय से पहले, अगर <clears throat> समय से पहले यदि पंचायत का विघटन हो जाता है तो छह माह के भीतर जो है पंचायत को फिर से यानी कि चुनाव करवाना आवश्यक है। यदि छह माह से पहले पंचायत का अगर विघटन हो गया है तो छह माह से पहले उसको फिर से नया चुनाव करवाकर फिर से उसको गठित किया जाएगा। लेकिन सवाल एक ये है कि यदि शेष अवधि यानी कि अगर विघटन जिस समय हुआ है उस समय के बाद छह महीने से अधिक समय बचा हुआ था अगर उस पंचायत का, तभी चुनाव कराना आवश्यक है। यदि छह महीने से कम का समय बचा हुआ था तो चुनाव करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। कहने का मतलब ये, यदि किसी पंचायत का विघटन हो गया हो लेकिन शेष अवधि छह महीने से अधिक रहा हो विघटन के समय या अधिक बचा हुआ था, तब पंचायत का चुनाव करवाना आवश्यक है। और यदि शेष अवधि छह महीने से कम ही बचा हुआ था तो सिर्फ छह महीने के लिए फिर इतना तामझाम करने की जरूरत नहीं थी, तो फिर इसके लिए चुनाव करवाने की आवश्यकता नहीं है। फिर छह महीने का जो छह महीने से कम समय है तो उतना इंतजार करके फिर जब सही समय आएगा तो फिर से नया चुनाव होगा ही। अब सवाल यह है कि क्या छह महीने से मान के चलिए अधिक समय बचा हुआ था और फिर चुनाव हो गया, तो क्या जो अब जो फिर से पंचायत पुनर्गठित हुआ ये सिर्फ शेष अवधि के लिए काम करेगा जितना समय उसको बचा हुआ था, या फिर पूरे पाँच साल के लिए अब नए सिरे से काम ये करेगा? तो इसका जवाब है पूरे पाँच साल के लिए ये नहीं करेगा, केवल शेष अवधि के लिए करेगा। यानी कि यदि यदि किसी पंचायत का विघटन हो गया हो और विघटन जिस समय हुआ है उसके बाद छह महीने से अधिक समय बचा हुआ हो तो फिर से चुनाव होगा, और फिर से जब चुनाव हो रहा होगा तो उसमें वो सिर्फ शेष अवधि के लिए कार्य करेगा या उसको पुनर्गठित किया जाएगा, न कि पूरे के पूरे पाँच सालों के लिए। तो आपसे सवाल यही था कि समय से पहले ही यदि पंचायत का विघटन हो गया हो तो क्या पुनर्गठित पंचायत केवल शेष अवधि के लिए होता है या फिर संपूर्ण पाँच वर्षों के लिए? तो इसका जवाब होगा केवल शेष अवधि के लिए। तो आपको मैं बताया कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जो है पाँच वर्ष का कार्यकाल निर्धारित किया गया था और छह महीने का कार्यकाल जो है आमतौर पर छह महीने से के भीतर जो है अगर विघटित हो जाता है तो छह महीने के भीतर उसको नया चुनाव करवाना अनिवार्य है। तो अगर ज़्यादा समय बचा हुआ है छह महीने से अधिक तभी चुनाव होगा, और सिर्फ शेष अवधि के लिए छह महीने से कम अगर समय बचा हुआ है तो फिर नया चुनाव कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए इस तरह से ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। अगर कोई आपको ये क्वेश्चन पूछे कि जो गणपूर्ति है या कोरम जो करवाया जाता है आ, सदन की कार्रवाई को शुरू करने के लिए, गणपूर्ति या कोरम वो है जब कोई भी सदन अब शुरू होना है दिन की कार्रवाई, तो ये चेक किया जाता है कि एक न्यूनतम संख्या में सदस्य उपस्थित है या नहीं। तो सवाल आपसे ये है कि गणपूर्ति या कोरम के अंतर्गत सदन में उपस्थित सदस्यों की गणना में क्या पीठासीन अधिकारी को भी शामिल किया जाता है या उसको शामिल नहीं किया जाता है? यानी कि जो पीठासीन अधिकारी है, जैसे कि लोकसभा का अध्यक्ष हो या राज्यसभा का सभापति हो, क्या इन सबको भी गणपूर्ति में शामिल किया जाता है या शामिल नहीं किया जाता है? तो इसका जवाब है हाँ, इन सबको भी शामिल किया जाता है। यानी कि गणपूर्ति या कोरम के अंतर्गत सदन का पीठासीन अधिकारी सहित सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होना चाहिए। यहाँ पर निर्वाचित मनोनीत ऐसा कोई डिवीजन नहीं है कि सिर्फ निर्वाचित सदस्य के साथ आपको क्वेश्चन इस तरह से कर दे कि पीठासीन अधिकारी सहित निर्वाचित सदस्यों की संख्या का दसवां भाग, या पीठासीन अधिकारी के बिना निर्वाचित सदस्यों का दसवां भाग, या ऑप्शन दे दे कि निर्वा पीठासीन अधिकारी सहित जो मनोनीत सदस्य है उस कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग। और अगर आपको ये दे दे कि पीठासीन अधिकारी सहित मनोनीत सदस्यों को छोड़कर दसवां भाग, तो यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना होगा कि पीठासीन अधिकारी भी शामिल होगा, निर्वाचित मनोनीत सारा सदस्य मिला के कुल सदस्य संख्याओं का दस, दसवां भाग यहाँ पर होना चाहिए। यानी कि गणपूर्ति या कोरम को जो है दसवां भाग होना चाहिए, और इस दसवां भाग में जो है पीठासीन अधिकारी भी शामिल होगा, पीठासीन अधिकारी भी शामिल है, और कुल सदस्य संख्या शामिल है, कुल सदस्य संख्या, न कि कोई निर्वाचित या जो मनोनीत है उसकी कोई बाध्यता हो। तो ठीक है, ये भी क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखें। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा हुआ एक आपको है क्वेश्चन कि क्या संसद को ये अधिकार है कि सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार और उसकी शक्तियों में कटौती कर सके? क्या संसद को, आमतौर पर हम लोग जानते हैं कि संसद संविधान संशोधन करके किसी भी तरह का कानून बना सकता है, किसी भी तरह के कानून में परिवर्तन कर सकता है। तो क्या संसद को भी ये पावर है कि सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार और शक्तियों में कटौती कर सकता है? तो इसका जवाब है नहीं। संसद सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार और उसकी शक्तियों में किसी भी रूप में किसी भी प्रकार की कटौती नहीं कर सकता है। हाँ, उसकी शक्तियों में विस्तार जरूर कर सकता है। संसद को ये पावर है कि सुप्रीम कोर्ट के शक्तियों में विस्तार वो जरूर कर सकता है, उसके शक्तियों में या उसके क्षेत्राधिकार में, लेकिन उसमें कटौती नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान में रखना होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं उन सब की सुविधाओं में किसी भी प्रकार का प्रतिकूल परिवर्तन भी संसद नहीं कर सकता है। यहाँ मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि जो संसद है वो किसी भी रूप में जब न्यायाधीश है उन सब के किसी भी सुविधाओं को नहीं छीन सकता है, किसी भी रूप में उसके वेतन भत्ते, विशेषाधिकार, इन सब में कटौती नहीं कर सकता है। लेकिन संसद जो है उसका निर्धारण समय समय पर खुद करता है, समय के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार संसद को ही ये पावर है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन भत्ते, विशेषाधिकार और उन्मुक्ति का जो भी उसको उन्मुक्तियां दी गई है या पेंशन वगैरह है, इन सब का निर्धारण वो खुद करता है। लेकिन नियुक्ति के बाद एक बार अगर उसकी नियुक्ति हो जाती है उसके पश्चात उसकी सुविधाओं में किसी भी प्रकार का प्रतिकूल परिवर्तन नहीं कर सकता है। लेकिन एक एक्सेप्शन है वित्तीय आपातकाल। जब भी वित्तीय आपातकाल घोषित होगा इस कंडीशन को छोड़कर बाकी किसी भी कंडीशन में नियुक्ति एक बार अगर हो जाती है तो नियुक्ति के पश्चात उसकी सुविधाओं में किसी भी प्रकार का प्रतिकूल परिवर्तन वो नहीं कर सकता है। तो आपको पता है कि राष्ट्रपति के द्वारा जो है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को नियुक्त किया जाता है और कार्यकाल की इन सबको सुरक्षा दी गई है। जो कार्यकाल है वो निर्धारित है, फिक्स है। और सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश है और जो कर्मचारी है उन सबको भारत के संचित निधि से वेतन नहीं दिया जाता है, बल्कि संचित निधि पर भारित है इन सब का व्यय, यानी कि उसके लिए किसी भी प्रकार का मतदान नहीं होता है संसद में। तो भारत की संचित निधि पर भारित है इन सब का वेतन भत्ता वगैरह, यहाँ तक कि कर्मचारियों का भी वेतन भत्ता। और साथ ही साथ जो भारत का जो मुख्य न्यायाधीश है उसको ये अधिकार है कि वो किसी भी तरह का जो अधिकारी है या कर्मचारी है जो सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा हुआ हो उसको नियुक्त कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट में किसी भी प्रकार का जो कर्मचारी है, अधिकारी है, उसको नियुक्त करने का जो अधिकार है वो भारत के मुख्य न्यायाधीश के ही पास है। और इसमें किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप कार्यपा-, कार्यपालिका जो है वो नहीं कर सकता है। तो इस तरह से ये सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा हुआ था। तो आपका सवाल जो मैं पूछा कि क्या संसद को ये अधिकार है कि सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार और शक्तियों में कटौती कर सकता है, तो संसद को ये अधिकार नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार और शक्तियों में कटौती कर सकता है, बल्कि उसका विस्तार कर सकता है। और बाकी सारी बातें जो है वो हम लोग देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर अगला जो क्वेश्चन है आपको यही है कि संचित निधि पर भारित, आपको पता है कि बजट के अंतर्गत दो तरह के व्यय को दर्शाया जाता है। एक तो भारत की संचित निधि से किया जाने वाला व्यय और एक है भारत की संचित निधि पर भारित व्यय। तो सवाल यह है कि कौन सब ऐसा खर्च है जो भारत की संचित निधि पर भारित है, जिसके अंतर्गत संसद में किसी भी प्रकार का जो है मतदान नहीं होता है। हालाँकि बहस हो सकता है, भारत की संचित निधि पर भारित व्यय है उस पर चर्चा हो सकती है, लेकिन उस पर मतदान नहीं हो सकता है। तो कौन सब ऐसा खर्च है जो भारत की संचित निधि पर भारित है और सीधा-सीधा संचित निधि से निकाल कर दे दिया जाता है, उन सारे खर्चों को किया जाता है। तो अगर सबसे पहला देखा जाए तो भारत के राष्ट्रपति का जो खर्च है, यानी कि जो वेतन है, वेतन भत्ता, पेंशन वगैरह, तो ये सब भारत की संचित निधि पर भारित है, पहला। दूसरा, राज्यसभा का सभापति, उपसभापति और लोकसभा का अध्यक्ष और लोकसभा का उपाध्यक्ष, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, इसके सभापति, तो राज्यसभा के सभापति, उपराष्ट्रपति इसमें शामिल हो गए, उपसभापति भी, उसी तरह से लोकसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के उपाध्यक्ष, इन सब का जो वेतन भत्ता वगैरह है वो भी भारत की संचित निधि पर भारित है। इसके अलावा जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है, तो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश उसको भी भारत की संचित निधि, उसका भी वेतन भारत की संचित निधि पर भारित है। अब उच्च न्यायालय का जो हाई कोर्ट्स है सभी राज्यों में, उसके न्यायाधीश को जो वेतन दिया जाता है वो राज्य की संचित निधि पर भारित होता है, न कि भारत की संचित निधि पर। तो यहाँ पर इस पैंच को ध्यान में रखना होगा कि जो उच्चतम सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस को जो वेतन दिया जाता है वो भारत की संचित निधि पर भारित है, लेकिन जो हाई कोर्ट्स का जस्टिस है उसके, आ, उसको जो वेतन दिया जाता है वो राज्य की संचित निधि पर भारित है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि जब हाईकोर्ट का न्यायाधीश एक बार जब तक वो पद पर है तब तक तो उसको राज्य की संचित निधि पर भारित व्यय के अनुसार वेतन दिया जाएगा, लेकिन जब वो रिटायर हो जाते हैं तो उनको जो पेंशन दिया जाता है फिर वो पेंशन भारत की संचित निधि पर भारित हो जाता है, फिर राज्य को फ्री कर दिया जाता है यहाँ पर। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का वेतन भारत की संचित निधि पर भारित है और हाई कोर्ट्स के जस्टिस का वेतन राज्य की संचित निधि पर भारित है, लेकिन हाई कोर्ट्स के जस्टिस का पेंशन ये भारत के संचित निधि पर भारित हो जाता है। तो इसको ध्यान में रखना होगा। तो उच्चतम न्यायालय जो है सुप्रीम कोर्ट, इसको यहाँ पर ध्यान में रखिए।
उसके बाद भारत का जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है कैग, वो भी जो है इसके अंतर्गत भारत की संचित निधि पर भारित उसका व्यय है। उसी तरह से जो यूपीएससी है, यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों का वेतन, पेंशन भत्ता जो है, ये सब भारत की संचित निधि पर भारित है। तो ये आपको हो गया मोटा मोटी। <clears throat> तो सुप्रीम कोर्ट, कैग, यूपीएससी ये जो है भारत की संचित निधि पर भारित व्यय के अंतर्गत आएगा। अब सवाल ये है कि जो आ, सुप्रीम कोर्ट है ये, उसी तरह से कैग है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक ये, और संघ लोक सेवा आयोग ये, इन तीनों का जो कार्यालय है उसका जो प्रशासनिक खर्च है वो भी भारत के संचित निधि पर भारित है। और इन सब के अंतर्गत जो कर्मचारी काम कर रहा है इन सब के कार्यालय में, उन कर्मचारियों का वेतन भत्ता पेंशन भी भारत के संचित निधि पर भारित है, ताकि इन सबको स्वतंत्रता पूर्वक जो है ये अपना काम कर सके। तो हम लोग ये देखें कि राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा का सभापति, उपसभापति, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश, कैग, यूपीएससी, ये सब का वेतन भत्ता जो है भारत की संचित निधि पर भारित है। हाईकोर्ट के न्यायाधीश का पेंशन भारत की संचित निधि पर भारित है। और सुप्रीम कोर्ट, कैग और यूपीएससी के कार्यालय का प्रशासनिक खर्च और कर्मचारियों का वेतन भत्ता, ये सब भी भारत की संचित निधि पर भारित है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि ऐसा कोई भी ऋण भार जो कि भारत सरकार को देना है, ऐसा कोई भी ऋण जो कि भारत सरकार को देना होता है, वो भी भारत के संचित निधि पर ही भारित है। तो इस तरह से यहाँ पर जितना भी हम लोग हिस्सा देखें, ये भारत की संचित निधि पर भारित व्यय था।